इस वीडियो में दोस्तों हम बात करेंगे Hobart Hurricanes versus Perth Scorchers के बीच होने वाले बिग बैश लीग के बारहवें मैच के बारे में। और आज दोस्तों दोनों ही टीमों में बहुत बड़े बड़े चेंजेस हुए हैं और आज आपके एल लगने वाले हैं कैप्टनसी को लेके, क्योंकि आप लोग स्क्रीन पे देख रहे हो पांच ऐसे प्लेयर जो बेस्ट ऑप्शन हैं। हाँ, ये जो मिचेल मार्शी आज खेलेंगे, ध्यान रखना, ठीक है। और खेलेंगे तो आपको बताने की जरूरत नहीं है कि ये कैसा प्लेयर है। ऑस्ट्रेलिया की जो अभी T twenty world cup winning हुई है वो इसी बंदे के कारण हुई है और आज ये मैच खेलेगा। अब लास्ट मैच में डी शॉर्ट ने क्या गजब की इनिंग खेली, मैथ्यू वेड ने क्या गजब की इनिंग खेली, कॉलिन मुनरो तो भाई हंड्रेड मार के आया, एंड्रू टाई डेथ में विकेट तीन तीन कभी चार चार विकेट ले रहा है, तो लगेंगे ना एल। तो यही रीज़न है कि आज आप कैसी टीम रेडी करोगे, किन किन प्लेयरों को स्मॉल लीग में रखना है, किन किन प्लेयरों को ग्रैंड लीग में रखना है, हम सारी चीज़ें इस वीडियो के अंदर देखने वाले हैं। ध्यान से पूरा वीडियो देखना, ठीक है। सबसे पहले दोस्तों देखो, लास्ट मैच जो पाकिस्तान वर्सेस वेस्ट इंडीज़ का हुआ था, वन साइडेड विक्ट्री की है। और इस मैच में ये जो हरिकेन्स का हमारा लास्ट मैच था, याद होगा आपको, बहुत तगड़ी विनिंग की थी हमने। और ये मैच थोड़ा सा रिस्की है भाई, बहुत ज़्यादा तो नहीं कहूँगा but little bit risky match है। ट्राई करना कि ग्रैंड लीग खेलो और इन्वेस्ट कम करना स्मॉल लीग में, ठीक है। सबसे पहले देखो एक छोटा सा काम आपके लिए, और वो ये कि अगर अभी भी आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर कर लें। और हाँ, इस वीडियो पे जिसने पहला लाइक और पहला comment किया ढाई सौ रुपये फ्री में विन कर गया, आप भी कर सकते हो। जब अगली वीडियो अपलोड हो तुरंत आप लोग लाइक करो, comment करो, फ्री में विन कर लो। बस उसके लिए कंडीशन यही है कि आप लोगों को चैनल को सब्सक्राइब करना ज़रूरी है, ठीक है। उसके अलावा फाइनल टीम आपको Telegram Chanel पे मिलेगी, ज्वाइनिंग लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया है, ठीक है। ये आपको लिंक मिल जाएगा, comment बॉक्स में भी आपको लिंक मिल जाएगा, जरूर ज्वाइन कर लेना है। उसका रीज़न क्या है, क्योंकि जो फाइनल टीम होगी वो आफ्टर टॉस आपको यहीं पर मिलेगी। दो लाख से ज़्यादा मेंबर ऑलरेडी Telegram Chanel पे जुड़े हुए हैं, ठीक है। अब इस सेक्शन पे हम आ जाते हैं। तो गाइस देखो, मैच स्टार्ट होगा एक बजकर पैंतालीस मिनट पे, जो कि नॉर्मल मैच का टाइम होता है वहीं पे, ठीक है। और वेन्यू रहेगा बिलीवियर ओवल होबार्ट के अंदर ये मैच होगा। अब अगर हम सबसे पहले वेन्यू की खासियत देखें तो गाइस देखो, बीबीएल के यहाँ पर मैचेस खेले गए आठ मैचेस, जिसमें बैटिंग फर्स्ट ने छः मैच जीते, बॉलिंग फर्स्ट ने दो मैच जीते हैं। अब आप भी इतना सा तो दिमाग लगा ही सकते हो कि जो भी टीम टॉस जीतेगी वो क्या करेगी यहाँ पर। ऑब्वियसली बात है बैटिंग करेगी, क्योंकि विनिंग चांसेज आप देख सकते हो अस्सी परसेंट है बैटिंग फर्स्ट पे, ठीक है। उसके बाद एवरेज स्कोर अगर आप देखोगे, हाँ पिच रिपोर्ट में बैटिंग प्लस पेसर्स, यानी कि जो बैट्समैन है वो भी अच्छा करेंगे और जो फास्ट बॉलर्स है वो अच्छा करेंगे। और आज गाइस बहुत बड़े बड़े चेंजेस में आपको देखने को मिलेंगे। टाइमल मिल्स आज खेलेंगे, स्कॉट बोलार्ड आज खेलेंगे, बहुत तगड़े प्लेयर है। सिलेक्शन अभी देख रहे हो आप लोग, टाइमल मिल्स का केवल दो परसेंट है और आप इसको ड्रॉप गलती से भी मत कर देना, मैं आपको बता दूं। बहुत तगड़ा बॉलर है, एक एक नहीं दो दो तीन तीन चार चार विकेट लेता है ये। इवन आपने ये जो अबू धाबी के टी टेन मैचेस देखे होंगे उसमें भी आपको पता होगा, उसमें तो केवल ये बंदा दो ओवर करवाता था और उसमें भी तीन तीन विकेट ले लेता था। और आज ही टी ट्वेंटी मैच है, चार ओवर करवाएगा, डेथ में बॉलिंग करवाएगा और पेसर्स को विकेट जो मिलेंगे वो डेथ में मिलते हैं। और डेथ का स्पेशलिस्ट बॉलर है, इंग्लैंड का बॉलर बहुत खतरनाक बॉलर है, मैं आपको बस इतना ही कहूँगा। और वैसे भी मैक्सिमम लोग तो जानते ही होंगे, लेकिन फिर भी मैं देख रहा हूँ कि वो दो परसेंट सेलेक्टेड है, कर क्या रहे हो? तो ये ध्यान रखना, अगर इसका सिलेक्शन डाउन रहे, कम रहे ना मैच के स्टार्टिंग के वक्त, मतलब कि इनका सिलेक्शन कम हो और इसकी टीम पहले बैटिंग कर रही है, क्योंकि मैंने अभी आपको क्या बोला कि जो टीम टॉस जीत रही है, बैटिंग कर रही है, वो मैच को जीत रही है। तो अगर इसकी टीम बैटिंग कर रही है, इसका सिलेक्शन कम हो, तो भाई मतलब आपका जो इन्वेस्टमेंट है इंक्रीज कर देना, हल्का बहुत इंक्रीज कर देना, ज़्यादा करने की जरूरत है नहीं। हाँ बट अच्छा हो जाएगा उस केस में मैच, ठीक है। उसके बाद यहाँ से हेड टू हेड की बात करते हैं, स्कॉचर्स आगे हरिकेन से पंद्रह मैचेस में नौ मैच स्कॉचर्स ने जीते, हरिकेन्स ने छः मैच जीते हैं। हरिकेन्स और स्कॉचर्स में अगर आप देखोगे तो हरिकेन्स के दो मैच हुए हैं, जिसमें से हरिकेन्स ने एक विन किया है, एक हारा है। और अगर हम बात करते हैं पर्थ स्कॉचर्स की, तो दो मैच ये टीम खेली है, दोनों के दोनों मैच जीत के आ रही है। उसके बाद हम बात करते हैं प्रोबेबल इलेवन की, तो आज आपको जोश इंग्लिस कॉलिन मुनरो के साथ ओपनिंग करते हुए नजर आएंगे। जोश इंग्लिस ये रहे, ठीक है, विकेट कीपर सेक्शन में आपको दिखेंगे। और आज बेन मैकडरमट खेलेंगे, आज आपके ये लगेंगे, गारंटी लगेंगे, ठीक है। तो गाइस देखिए बेनक्रॉफ्ट मोस्टली नहीं खेलेंगे आज, ठीक है। ये जो है ना आप लोग देख रहे हो सेवेंटी वन परसेंट ये मोस्टली नहीं खेलेंगे, तो ये ओपन करेंगे। और मुनरो का आपको लास्ट मैच में पता होगा पहली सेंचुरी हुई है दो हज़ार इक्कीस BBL के अंदर, इन्हीं के नाम है वो। और जोश इंग्लिस का आप देखोगे लास्ट मैच में बेहतर रन, मतलब लास्ट की तीन इनिंग में दो बार तो फिफ्टी प्लस स्कोर इनका। और सिलेक्शन अगर आप इनका भी देखोगे तो केवल आपको दिखेगा तीन परसेंट, ठीक है। फिर आएंगे one down Mitchell Marsh. Mitchell Marsh का सिलेक्शन तो मतलब कैप्टनसी का लायक जो बंदा है ना उसका, बाकी वही बात है, आज जब टॉस हो जाएगी, जब खेलेगा ना सब ले लेंगे, तो इतनी ज़्यादा बड़ाई करने से कोई मतलब है नहीं। बट ये ध्यान रखना, जीएल की टीम अगर आप रेडी कर रहे हो तो वन कैप्टनसी का सबसे बेस्ट चॉइस है। वन कैप्टनसी क्या है, यानी कि सारी ग्रैंड लीग की टीम्स में आपको एक ही प्लेयर को कप्तान बनाना, ठीक है। उसके बाद लॉरी इवांस है, फिर एस्टन टर्नर है, एस्टन अगर है, एंड्रयू टाई है, मैथ्यू केली है और टिमाल मिल्स है। उसके बाद जैसन बेरेंड्रॉफ है और पीटर हर्जगलो। मैथ्यू केली बेरेंड्रॉफ करेंगे ओपनिंग, टाई आएगा डेथ में। अब ये किसके साथ आएगा, देखो टाइमल मिल्स भी डेथ का बॉलर है और जैसन बेरेंड्रॉफ भी डेथ का बॉलर है, बट टाइमल मिल्स के चांस 90 परसेंट है और जैसन बेरेंड्रॉफ के चांस 10 परसेंट है, ये चीज़ ध्यान रखना, ठीक है। बेंच में कैमरून बेनक्रॉफ्ट, कुर्टिस पैटरसन और आरोन हार्डी। होबार्ट हरिकेन्स की साइड से ओपनिंग करेंगे डार्सी शॉर्ट मैथ्यू वेड के साथ, वन डाउन आएंगे बेन मैक बेन मैकडरमट, फिर आएंगे पीटर हैंड्सकोम या हैरी ब्रुक में से कोई एक, फिर आएंगे टीम डेविड, फिर जॉर्डन थॉम्सन मोस्टली खेलेंगे, अगर नहीं खेलते तो सेलेब जेवल आ जाएंगे फर्स्ट डाउन, ठीक है। उसके बाद आएंगे जोएल पेरिस, फिर आएंगे नाथन एलिस, फिर स्कॉट बोलांड, और फिर उसके बाद देखोगे आप टॉम रोगर्स, थॉमस रोगर्स, ठीक है, और संदीप लमिछाने। अब स्कॉट बोलांड का आप देखिए लास्ट मैच एक विकेट, ठीक है, यहाँ पर आप देखिए उससे पिछले वाला मैच दो विकेट, उससे पिछले वाले मैच में कोई विकेट नहीं, उससे पिछले वाला मैच चार विकेट, उससे पिछले वाला मैच एक विकेट, यानी कि पाँच मैच में पाँच विकेट तो ये हो गए और तीन विकेट ये हो गए, आठ विकेट हैं। पाँच मैच में आठ विकेट। तो भाई कैसा तगड़ा बॉलर है ये। और आप देखो सिलेक्शन आपको दिखेगा, ये रहा केवल एक परसेंट, मतलब जो तगड़े बॉलर है ना, जो मतलब गलती से भी ड्रॉप नहीं किए जा सकते, उनको लोगों ने नहीं ले रखा है। जबकि जैसा मैंने आपको बताया कहाँ गए ये जो प्लेयर है, ये बैनक्रॉफ्ट हो गए, ठीक है, जो कि खेलने के चांस भी जिनके कम है, आरोन हार्डी को तो फिर भी नहीं ले रखा, कुर्टिस पैटरसन हो गए, 74% सेलेक्टेड है, मोस्टली खेलेगा भी नहीं है, तो यही रीज़न है। तो ये ओपन डेथ में आप देखोगे थॉमस रोगर्स आएंगे पेरिस के साथ, डेथ में बोलांड आएंगे या तो नाथन एलिस या जोएल पेरिस के साथ। अब देखो तीनों भी आ सकते हैं, जैसे कि सोलह ओवर ले लिया बोलांड ने, फिर सत्रह ओवर ले लिया पेरिस ने, अठारह ओवर ले लिया नाथन एलिस ने, फिर उन्नीसवां ओवर ले लिया पेरिस ने, फिर ले लिया एलिस ने। तो इस तरीके से तीनों भी आ सकते हैं, ठीक है। बेंच में इनके पास जेस कनन और एम राइट है। उसके बाद दोस्तों ये हो गई मैच की जो इन्फॉर्मेशन होती है नॉर्मल की, कौन खेलेगा, कौन कब बैटिंग करेगा, कौन कैसा प्लेयर है, ठीक है। ये अब मैं आपको मेरी टीम दिखा रहा हूँ जो मैं इस मैच के लिए स्मॉल लीग में यूज करूँगा, क्योंकि देखो आपको पता है अपनी आदत ही नहीं है फालतू लंबी वीडियो खींचने की, तो इसीलिए मैं जो मेन मेन डाटा होता है उसी के बारे में आपको ज़्यादा बताता हूँ, और वो शायद हो चुका है इस वीडियो के अंदर। जितना अभी देखो कितनी देर की वीडियो हुई है, ये सात मिनट की वीडियो में हमने सारी चीज़ें देख ली। अब मैं आपको जो स्मॉल लीग की टीम है ना वो दिखा देता हूँ। फाइनल टीम तो देखो मैं आपको पहले भी कह चुका हूँ, एक बार फिर कह देता हूँ, टेलीग्राम पे आपको मिलेगी, ज्वाइन कर लेना। जिन यूजर्स ने ज्वाइन नहीं किया है डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, ठीक है। तो चलिए अभी क्या टीम है वो आप देख लो। तो गाइस सबसे पहले तो मैं आपको Fantafeat की टीम दिखा रहा हूँ। इन्वेस्टमेंट जो Fantafeat के यूजर्स हैं वो क्या है नॉर्मल करके चलना, क्योंकि यहाँ पर मैच जो ड्रीम इलेवन के यूजर्स हैं उनसे ज़्यादा बेटर है। और यहाँ पर 2000 का गिव अवे भी है। Fantafeat को डाउनलोड नहीं किया है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, वहाँ से डाउनलोड कर सकते हो। बेहतरीन एप्लीकेशन है और आप जानते होंगे अगर आप लोग जुड़े हुए टेलीग्राम से, एक करोड़ से ज़्यादा की मेरी पर्सनली यहाँ पर विनिंग है, जो पहले से हमें जानते हैं उनको पता होगा। तो डाउनलोड अगर आपने नहीं किया तो कर लेना, ठीक है। तो यहाँ की टीम अलग बन रही है, ड्रीम की मैं आपको दिखाऊंगा, पहले मैं आपको यहाँ की टीम दिखा देता हूँ, ठीक है। तो क्या टीम है, विकेट कीपर में मैथ्यू वेड को आपको पिक करना है, बैटिंग सेक्शन में आपको केवल एक पिक करना है, वो है कॉलिन मुनरो। ऑलराउंडर में D Short, Mitchell Marsh, Ashton Agar. Bowling में आपको नाथन एलिस, टाइमल मिल्स और Andrew Tye, Sandeep Lamichhane, Scott Boland और जोएल पेरिस, ठीक है। कैप्टन वाइस कैप्टन की बात आती है, कैप्टन मेरा मिचेल मार्श रहेगा। वीसी के दो ऑप्शन है, पहला रहेगा D Short, second option Matthew Wade, तीसरा ऑप्शन आपके पास रहेगा एंड्रू टाई। जो सही ऑप्शन लगे आप उसके साथ जा सकते हो। अगर मैं अपनी बात करता हूँ तो जो मेरा वीसी है वो मैथ्यू वेड है, और बाकी कोई चेंज होता है उस केस में मैंने आपको टेलीग्राम का ऑप्शन दिया है, ज्वाइन जरूर कर लेना। अब बात आती है ड्रीम इलेवन टीम की, तो वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ।
गाइस देखो यहाँ पर आपको पता है मिनिमम तीन बैट्समैन रिक्वायर्ड है कि लेने ही पड़ेंगे, तो यही रीज़न से मैंने आपको बोला है कि ड्रीम इलेवन के जो यूजर्स है वो ग्रैंड लीग खेलने की कोशिश करना और स्मॉल लीग में कम इन्वेस्टमेंट करना। जो Fantafeat की यूजर्स है, जो माइशोर के यूजर्स है, जो डार्क यूजर के यूजर्स है, वो ट्राई करना कि आप लोग अपना इन्वेस्टमेंट जो है नॉर्मल करके चलो, ठीक है। तो विकेट कीपर में आपको मैथ्यू वेड को पिक करना है। इवन आपके पास ऑप्शन बेन मैकडरमट का है, बट वही बात है मैथ्यू वेड जैसी फॉर्म में है वो कोई भी प्लेयर जो है हरिकेन्स की साइड से इतनी अच्छी फॉर्म में नहीं है, ठीक है। उसके बाद हम बात करते हैं बैटिंग सेक्शन की, तो कॉलिन मुनरो को आपको पिक करना है, ठीक है। उसके बाद यहाँ से आपको लोरी इवांस को पिक करना है, दो तो ये फिक्स कर लेना। और ऑलराउंडर सेक्शन में आप आओगे तो मिचेल मार्श और डार्सी शॉर्ट, ठीक है। मार्श खेलेगा, ध्यान रखना, सिलेक्शन भले ही कम हो बट इंपॉर्टेंट भी है और कैप्टन भी है अपना, ठीक है। बॉलिंग में आप आओगे Jason Behrendorff, Joel Paris, Tymal Mills, उसके अलावा एंड्रयू टाई, संदीप लमिछाने। संदीप लमिछाने आज के दिन का ट्रम्प कार्ड है, ध्यान रखना, बहुत कम लोग होंगे जो ड्रीम इलेवन में, क्योंकि क्रेडिट की इशू होगी। और लास्ट मैच में आपने देखा होगा दो विकेट इनको मिल जाते बट कैचेस आसानी, जो आसान से कैच होते वो ड्रॉप कर दिए गए थे। और जो भी बंदे के लास्ट मैच में मतलब विकेट नहीं मिलते हैं तो फिर अगले मैच में वो करता है कि हमेशा ध्यान रखना कि जो बंदा लास्ट मैच में अच्छी बॉलिंग कर रहा है, इनके कैचेस ड्रॉप हो रहे हैं, तो वो अगले मैच में बहुत अच्छा करता है। और मोस्टली यही रीज़न से मैंने अदर जो प्लेयर है उनको ड्रॉप करके बहुत बड़ा रिस्क लिया है ना मैंने, जैसे कि यहाँ पे मैंने एस्टन अगर को नहीं लिया है जिनका सिलेक्शन आपको साठ परसेंट देखने को मिलेगा, मैंने लिया है कि इनको संदीप लमिछाने को, क्योंकि मुझे उम्मीद भी है और मुझे भरोसा भी है लमिछाने पे आज कि ये अच्छा कर सकता है। अगर आपको लगता हो कि नहीं यार रिस्की प्लेयर होगा तो डायरेक्टली आप लोग एस्टन अगर के साथ चले जाना, कोई ऐसी मतलब ज़रूरी नहीं है कि आप मेरे ही साथ जाओ, मैं आपको केवल अपना सजेशन जो होता है वो दे सकता हूँ, वो मैंने आपको दे दिया। एस्टन अगर को भी मैं ले सकता हूँ अगर ये मेरी टीम में कोई चेंज होता है उस केस में मैं आपको बता दूंगा। उसके बाद देखो बचते हमारे पास नाइन क्रेडिट, तो टिम डेविड आपके पास है, पीटर हैंड्सकॉम आपके पास है, एस्टन टर्नर आपके पास है। तो मैं जाने वाला हूँ टिम डेविड के साथ, जो बॉलिंग के चांसेस इस मैच में एक बार फिर से हाई रखते हैं, ठीक है। कैप्टन वाइस कैप्टन की बात आती है, कैप्टन वही है वाइस कैप्टन वही है, यानी कि कैप्टन रहेगा मिचेल मार्श, वाइस कैप्टन रहेगा मैथ्यू वेड, ठीक है। और बाकी कोई चेंज होता है उसके लिए मैंने आपको टेलीग्राम भाई का पता बताया है, ज्वाइन कर लेना, डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, ठीक है। Thank you दोस्तों इस वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए, मिलता है नेक्स्ट वीडियो में।